नमस्ते दोस्तों, यात्रा की जानकारी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है केरल। जी हाँ दोस्तों, आज के हमारे वीडियो में हम केरल ट्रिप से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि केरल घूमने जाने का सबसे उचित समय कौन सा है, Kerala kaise pahunche, केरल में रुकने और खाने पीने की व्यवस्था कहाँ करें, दोस्तों केरल घूमने के लिए कुल कितने दिन का टूर प्लान करें और सबसे महत्वपूर्ण बात कि केरल घूमने का कुल खर्च क्या आएगा। तो दोस्तों ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी, तो बने रहिए शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ। और इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों केरल में कहाँ कहाँ घूमना चाहिए, केरल में घूमने की कौन कौन सी जगह सबसे प्रसिद्ध है, उसके बारे में हम अलग से एक वीडियो बना देंगे और वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो उसके थ्रू आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों केरल भारत के दक्षिणी खूबसूरत राज्यों में से एक है, जहां हर साल केरल की सुंदरता को देखने के लिए लाखों पर्यटक आते हैं। दोस्तों बैक वाटर और लेगून केरल की सुंदरता को और भी बढ़ा देते हैं। केरल अपनी प्राचीनता और संस्कृति के लिए पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध है। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम गवाए हम सभी महत्वपूर्ण जानकारी एक एक करके जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि केरल घूमने जाने का सबसे बेस्ट समय कब होता है। तो दोस्तों केरल घूमने का सबसे बेस्ट समय सर्दियों का मौसम माना जाता है, जो कि अक्टूबर से लेकर मार्च महीने तक का होता है। दोस्तों इसी समय के दौरान सबसे ज़्यादा पर्यटक केरल की यात्रा करना पसंद करते हैं, क्योंकि गर्मियों के मौसम में यहाँ बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है, जिसकी वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं बारिश के मौसम में भी केरल में काफ़ी ज़्यादा बारिश होती है, जो आपकी यात्रा में बाधा उत्पन्न कर सकती है। इसलिए गर्मी और बारिश के मौसम में केरल की यात्रा करने से बचना चाहिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं केरल कैसे पहुँचे। दोस्तों केरल जाने के लिए आप देश के किसी भी हिस्से से सड़क मार्ग, हवाई मार्ग और रेल मार्ग से जा सकते हैं। केरल इन तीनों मार्गों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। आपको यहाँ पहुँचने में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी नहीं होने वाली। तो चलिए इन तीनों मार्ग को थोड़ा सा विस्तार से समझते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हवाई जहाज से केरल कैसे पहुंचे। तो दोस्तों केरल के तीन प्रमुख हवाई अड्डे हैं, जिसमें कोची, तिरुवनंतपुरम और कोझिकोड का हवाई अड्डा शामिल है। यह हवाई अड्डे भारत के लगभग सभी प्रमुख शहरों के हवाई अड्डों से बहुत ही अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं।
इन हवाई अड्डों के बाहर निकलते ही आपको टैक्सी की सुविधा आसानी से मिल जाएगी, जिससे आप अपने गंतव्य तक आराम से पहुंच सकते हैं। तो अब बात करते हैं रेल मार्ग से केरल कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, केरल का कोची स्थित एर्नाकुलम रेलवे स्टेशन सबसे प्रमुख रेलवे स्टेशन है और यह देश के सभी प्रमुख रेलवे स्टेशन जैसे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, अहमदाबाद, लखनऊ और जयपुर जैसे रेलवे स्टेशनों से जुड़ा हुआ है। तो आप रेल मार्ग द्वारा भी बड़े आराम से केरल पहुंच सकते हैं। दोस्तों, इन रेलवे स्टेशनों से बाहर निकलते ही आपको कई सारी प्राइवेट टैक्सी और ऑटो की सुविधा मिल जाएगी, जिससे आप केरल घूम सकते हैं। तो दोस्तों, अब जानते हैं सड़क मार्ग से केरल कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, केरल की सड़कों की स्थिति काफ़ी अच्छी है। यह राज्य भारत के विभिन्न हिस्सों से सड़क मार्ग द्वारा बहुत ही अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा आसपास के लगभग सभी राज्यों से केरल के लिए बसों की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है, जिससे आप आसानी से बस द्वारा केरल पहुंच सकते हैं। तो अब बात करते हैं केरल में कहाँ रुके। दोस्तों, पूरे केरल में आपको रुकने के लिए किसी भी जगह पर होटल और रिजॉर्ट आदि की सुविधा मिल जाएगी। आपको कहीं भी रुकने के लिए दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, बसते होटल और रिजॉर्ट का खर्चा थोड़ा ज़्यादा होगा, लगभग 1500 से 3000 रुपये। और यदि आप हाउस बोट या हाउस बोट ग्रुप यूज़ करना चाहते हैं तो लगभग 4 से 5000 के बीच का खर्चा हो सकता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं केरल में खाने पीने के लिए क्या फेमस है। दोस्तों, वैसे तो केरल के डोसा, इडली, सांभर से सभी परिचित है, लेकिन इसके अलावा भी केरल के बहुत से स्थानीय पकवान है जो काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ चावल और नारियल से बनी रेसिपी लोगों को काफ़ी पसंद आती है। पारंपरिक तरीके से केले के पत्ते पर परोस कर खाया जाने वाला भोजन केरल को और भी अधिक खास बनाता है। दोस्तों, केरल में आपको शाकाहारी और मांसाहारी दोनों विकल्प आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अब जानते हैं केरल कैसे घूमे। दोस्तों, केरल घूमने के क्रम में सबसे पहले आपको कोची पहुंचना होगा। यदि आप फ्लाइट से जाते हैं तो कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरेंगे और यदि आप ट्रेन से जाते हैं तो आप कोची के एर्नाकुलम रेलवे स्टेशन पर पहुंचेंगे, जहां पहुंचकर आप इसी रेलवे स्टेशन के आसपास के होटल और रिजॉर्ट बुक कर सकते हैं और कोची घूम सकते हैं। इसके बाद कोची, कोची से मन्नार, मन्नार से टेकड़ी और टेकड़ी से अल्लेपी। दोस्तों, यदि आप केवल अल्लेपी तक घूमना चाहते हैं तो आप कोची से अल्लेपी तक की यात्रा कर सकते हैं।
और वापस कोच्चि पहुंचकर अपनी यात्रा को समाप्त कर सकते हैं। लेकिन यदि आप केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम घूमना चाहते हैं तो आप अल्लेपी से वापस त्रिवेंद्रम जाए और वहां से आप ट्रेन या एयरपोर्ट की सुविधा द्वारा वापस आ सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं केरल घूमने के लिए कितने दिन का टूर प्लान करें। तो दोस्तों ये कहना बहुत मुश्किल होगा कि आप केरल घूमने के लिए कितने दिन का टूर प्लान करें, क्योंकि दोस्तों केरल में इतनी सारी खूबसूरत जगह है जहां पर अगर आप एक महीने का भी अगर टूर प्लान करते हैं तो वो भी कम पड़ेगा। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर केरल की कुछ प्रसिद्ध जगहों पर यदि आप घूमना चाहते हैं तो आपको कम से कम 10 दिन का टूर प्लान तो करना ही होगा, तभी आप केरल की प्रसिद्ध जगहों पर अच्छे से घूम सकते हैं। तो अब बात करते हैं केरल घूमने का कुल खर्च क्या होगा। दोस्तों यदि आप लगभग 10 दिनों का प्लान बनाकर घूमने निकलते हैं तो आपको लगभग 20,000 से 25,000 रुपयों की ज़रूरत होगी और यह आंकड़ा सिर्फ एक व्यक्ति के लिए है। और दोस्तों यह घूमने, खाने पीने, ट्रैकिंग वगैरह सभी खर्चे को मिलाकर है और बाकी आप पर निर्भर करता है कि आप कितना ज़्यादा जगहों पर घूमना चाहते हैं। और यदि आप वहां से कुछ सामान लेकर जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको थोड़ा अधिक खर्च करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आप ऑफ सीजन में घूमते हैं तब आपको ऑन सीजन से कम पैसा लगेगा और यदि आपको कोई ऑनलाइन पैकेज या ऑफर मिलता है तो आपका खर्च कम लगेगा। तो दोस्तों ये थी केरल से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारी जिसको हमने एक एक करके बहुत ही अच्छी तरह से आपको बता दिया। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.